Hello everyone, welcome you all to the JCRT DG School. इस वीडियो में हम पूरी करेंगे सिंदबाद की अधूरी कहानी जो हमने अपने पिछले वीडियो में छोड़ी थी. तो यह चाप्टर है सिंदबाद सेलर, सेकेंड वयाज, यूनिट 5A, इसका पार्ट 2 हम लोग अभी शुरू करेंगे. अब इस पार्ट में हम जानेंगे सिंदबाद ने आगे क्या किया, जो अब तक इस डाउट में था कि उसने डिजर्टेड आइलेंड को छोड़ कर अच्छा किया या नहीं. तो चलिए, इस पार्ट को हम लोग शुरू करते हैं, Comprehension Check 2 के Questions के साथ और उसके Answers भी देखते हैं. What was the huge black cloud that सिंदबाद referred to? सिंदबाद को जो बड़ा सा काला बादल की तरह जो लग रहा था, वो क्या था? सिंदबाद referred to the huge black cloud was actually a bird with extraordinary size. सिंदबाद, सिंदबाद ने जो देखा था और उसे ऐसा लगा कि वो काला बादल है, लेकिन असल में वो काला बादल नहीं था, वो एक बहुत बड़ा विशालकाई size का पक्षी था. How did the bird's egg look like? वो पक्षी का अंडा किस तरह का दिखता था? The bird's egg looked like a white ball of giant size and height. पहले जब सिंदबाद ने उस अंडे को देखा था, तो वो समझ नहीं पाया था कि ये अंडा है या क्या है. उस समय तक उसे यही दिखा था कि बहुत ही बड़ा सा सफेद रंग का कुछ बॉल है, जो कि बहुत ही विशाल आकार में था. Third question, how did सिंदबाद come out of the deserted island? सिंदबाद उस निर्जन भूमी से किस तरह से बच के निकलता है? सिंदबाद tied himself to the bird's feet. सिंदबाद ने खुद को पक्षी के पैर से बांध लिया, so that the next morning when the rock take his flight would carry सिंदबाद away from that deserted island. ताकि जब रॉक पक्षी अगली सुभा अपनी उडान ले, तो वो अपने साथ साथ सिंदबाद को भी उस deserted island से ले के जाए. ये था सिंदबाद का प्लान. और अपने प्लान में वो successful भी होता है. वो उस deserted island से निकल करके दूसरे island में भी आ जाता है. लेकिन अब वो doubt में था कि उसने सही किया या नहीं. तो चली अब देखते हैं वो कहां पहुँचा था. The valley of diamonds वो पहुँचा था hero की घाटी में. कितना lucky था सिंदबाद ना. The valley in which I found myself was quite deep and narrow. तो जहां पर अभी सिंदबाद पहुँचा था वो घाटी बहुत ही गहरी और सक्री भी थी. And was surrounded by high mountains. और वो चारो तरब से उचे उचे पहाडों से covered थी. So erect and rocky. और उस तरह के high mountains थे जो सीधी खड़ी चटाने थी. That there was no way to climb up to their side. तो वो इतनी सीधी थी कि उस पर चड़ करके उसके दूसरे साइड जाना आसान नहीं था. कुछ रस्ता ही नहीं था. As I walked about in search of some way of scaping from this place. तो जब सिंदबाद घूम रहा था इधर उधर. कि अपने बचने का रास्ता खोजने के लिए. I observed that the ground was covered with diamonds. Some of them of a huge unexpected size. This view gave me a great pleasure. तो जब वो घूम रहा था तब सिंदबाद का ध्यान उदर जाता है. कि वो पूरा ground जो है, पूरा धर्ती जो है, वो diamond से covered है. ये देख करके सिंदबाद बहुत खुश होता है. कि इतने सारे हीरे, बहुत ही सही जगा में सिंदबाद आया है. But my glee was soon ended. लेकिन सिंदबाद का खुशी जो था, glee यानि उल्लास, आनन, खुशी, वो जल्दी ही खत्म हो जाता है. क्यूं? क्या देखा उसने? When I saw numerous snakes which were so long and so large, the smallest of them could have swallowed an elephant very easily. तो अब सिंदबाद ने वहाँ पर देखा कि बहुत सारे साप है. इतने huge size के, कि उनमें से सबसे छोटा साप जो है, वो बहुत ही आसानी से साप को निगल जाएगा. स्वालो यानि निगलना. ठीक है? तो जस्त सोचिए कि अगर एक हाथी को, elephant को कोई साप आसानी से निगल सकता है, यानि वो साप का size कितना विशाल होगा? है ना? Just see कि यह यहाँ पर साप देखिए, इनका size और यह सिंदबाद है. तो यह कितना छोटा है उनके सामने, तो यह देखने के बाद किसी के भी होश उड़ जाएंगे, किसी को भी जितना भी खजाना वहाँ पर होगा, लेकिन वो खजाना जो है, वो उसके लिए कुछ value नहीं रखेगा. उन सापों के सामने, सापों के डर से, है न? इस कारण से सिंदबाद का भी जो खुशी है वो खत्म हो जाता है. Luckily for me, they appear to hide in the caves during the daytime. तो यह सिंदबाद के लिए बहुत ही खुशकिस्मती की बात थी, कि साप जो है, वो खुद को दिन के समय में गुफाओं में चुपा करके रखते थे. And they only came out by the night time. और वो सिर्फ रात को ही बाहर निकलते थे. ऐसा क्यों? Because of their enemy, the rock. क्यूंकि उनका जो दुश्मन था, rock, वो विशाल का पक्षी, वो उनका सिकार करने दिन में ही आता था. इस कारण से वो लोग दिन के समय गुफा में रहते थे और रात में बाहर निकलते थे. All day long I moved up and down through the valley. सारा दिन सिंदबाद घाटी के उपर नीचे इधर उधर घूमता रहता था. And when it grew dark, I went into a cave. और जब रात हो जाती थी, तब सिंदबाद एक cave में, गुफा में आ जाता था. And having blocked the entrance with a stone. और उस गुफा का entrance को आने जाने के रस्ते को वो एक बड़े से पत्थर से धख देता था. ताकि साप अंदर ना आ पाए. और वो रात के समय at least वो सुरक्षित आराम कर पाए. I ate the remaining food and lay down to sleep. तो वो गुफा में खुद को बंद करने के बाद, वो सवेरे का जो खाना रहता था, वो उसको खा लेता था. और लेटने, सोने के लिए लेट जाता था. But all through the night, the snakes crowled to and fro, hissing terribly. लेकिन सारी रात, snakes जो है, वो सिंदेबाद जिस गुफा में था, उसके बाहर वो लोग रेंगते रहते थे. तो रेंगने से भी जादा खतरनाक होता था, उनका hissing करना, फुंकार, बहुत ही खतरनाक फुंकार के साथ, वो लोग इधर उधर घुमते रहते थे, उसके के बाहर ही. So that I could barely close my eyes with fear. तो डर के मारे, उनके hissing के आवाज के डर से, वो सिंदबाद बहुत ही मुश्किल से ही अपनी आँखों को बंद कर पाता था. I was much thankful when the morning appeared. और जब सुभा होती तो सिंदबाद बहुत ही खुश हो जाता. बहुत ही शुकर, बहुत ही शुकरिया अदा करता इश्वर का की सुभा हो गई. क्योंकि सुभा के समय क्या होता था? सभी साप अपने अपने केवस में चले जाते थे. And when I guessed by the silence that the snakes had moved back to their place, I came quickly out of my cave. तो जब बाहर से कोई भी hissing की आवाज नहीं आ रही थी, सापों की फुंकार की आवाज नहीं आ रही थी, तब इस शांती से, इस silence से सिंदबाद ने ये अंदाजा लगा लिया, कि जरूर सभी साप अपने-अपने caves में चले गए होंगे और उनके चले जाने के बाद सिंदबाद बाहर आता and moved up and down the valley again. और फिर से घाटी के ऊपर नीचे अपना बचने का रास्ता ढूंडने लगता. Kicking the diamonds out of my way, तो उस समय जब वो scaping का रास्ता जब ढूंडता रहता, तो वो उसके रास्ते में बहुत सारे diamonds आ जाते थे, चुकि वो घाटी जो है, वो diamonds से covered था, लेकिन उन diamonds को, उन hero को वो लात मारते हुए आगे निकलता जाता. क्यों ऐसा? इतनी कीमती चीज़ को? For I felt that they were in fact worthless things to a man in this situation. क्योंकि सिंदबाद को ऐसा लगा, फील हुआ कि इस थिती में ये कीमती चीज़ भी किसी भी इंसान के लिए बेकार है, किसी काम के लिए नहीं है. At last, आखिरकार being very tired और जब सिंदबाद बहुत ठक गया, I sat down upon a rock, वो एक चट्टान के ऊपर बैट गया, but I had hardly closed my eyes, लेकिन मैंने अपनी आखे बंद की ही थी, when I felt that something fell to the ground with a thud close beside me. जब एक बहुत ही जोरदार आवाज आई कुछ गिरने की, ठीक मेरे पीछे, क्या था वो? तो, it was a huge piece of fresh meat, वो एक meat, fresh meat का एक बहुत ही huge, बहुत ही बड़ा सा टुकड़ा था, and as I looked at it, few more pieces rolled over beside me, और जैसे ही मैं turn करके पीछे उस meat के पीछ को देखा, तो उसके साथ साथ और भी बहुत सारे meat के पीछ वहाँ पर गिरने लगे, I had always thought that the stories the sailors told about the famous valley of diamonds were not true, और मैं हमेशा से मैं यही सोचता था कि जो बाकी sailors जो है, जो वो stories सुनाते थे, valley of diamonds की वो सही नहीं होती थी, but now I believed them true, लेकिन अभी मुझे विश्वास हुआ कि वो सच था, these merchants came to the valley, जो यह वैपारी होते थे, यह घाटी में आते थे, कब, at the time when the eagles had hatched their young ones, ठीक उस समय आते थे, जब eagles के बच्चे अंडों से बाहर निकलते थे, the merchants then threw great chunks of meat into the valley, the chunks falling with so much force upon the diamonds, were sure to take up some of the precious stones with them, when the eagle pounced upon them, the meat and carried it off to their nest to feed their hungry babies, कितना अच्छा प्लान होता था उन वैपारियों का, कि वो meat के बड़े बड़े टुकडे हैं, जो है, वो बहुत ही force के साथ, बहुत ही जोर से फेकते थे उस valley of diamond में, कि इतनी तेजी से कि उन meat के pieces में बहुत सारे हीरे चिपक जाते थे, और उन meat के piece को eagles आते थे, अपने बच्चों के भोजन के रूप में, वहां से उठा करके अपने nest में जा करके ले चाते थे, chunks यानि हिस्सा, meat का टुकडा, okay, and precious, it means कीमती, precious stones, it means क्या था, हीरा, हीरा, precious stone है, है न, then, then the merchants would scare away the parent eagle, तो जब उन meat के टुकडों को eagles उठा करके अपने बच्चों के लिए nest में, अपने घोसलों में ले करके जाते थे, उस समय वैपारी वहां पर तयार रहते थे, उन eagles को वहां से shout और outcry के साथ वहां से दूर भगाने के लिए, देखिए, किस तरह से जब वो meat के टुकड़ा अपने घोसले में eagle ले करके आता था, तो ये वैपारी उनको वहां से भैबीत करके वहां से भगा देते थे, और भगाने के बाद उन meat के टुकडों में जो diamonds होते थे, उन diamonds को निकाल करके वो अपने पास रख लेते थे, इस तरह से वो वैपारी अपना काम करते थे, treasure यानि खजाना, उनका अपने खजाने को secure करने के लिए वैपारी इस तरह का काम किया करते थे, until this, until this moment, I had looked upon the valley as my deathbed, इन सब के पहले, सिंदबाद उस valley of diamond को अपनी मरन शैया के रूप में देखता था, कि अब तो उसको यहाँ पर मरना ही है, वो सोच, सोची रहा था, कि for there seemed no possibility of getting out of it alive, कि अब यहाँ से मैं जिन्दा कभी भी बाहर नहीं निकल पाऊंगा, but now I took courage and to search for the means for escaping from this place, लेकिन अभी यह सब देखने के बाद, सिंदबाद के अंदर हिम्मत आगए कि हाँ, अब मैं यहाँ से सुरक्षित बाहर निकल सकता हूँ, तो अब सिंदबाद ने क्या किया, I began to pick up all the diamonds I could find and kept them very carefully in my leather wallet, तो अब सिंदबाद ने, जितने भी diamonds थे, वो देख पाया अपने aspas, जिनको वो collect कर पाया, collect करने के बाद अपने चमडे के थैली में उसने रख लिया, I tied it to my belt और अपने कमर में जोर से उसने उस थैली को बांध लिया, I then choose the piece of meat which seemed most suitable to my purpose and with the help of my turban, turban क्या है, पगडी, tied it very tightly to my back, तो अब अपने purpose के लिए, उसने एक meat का piece choose किया, और अपने turban के help से, खुद को उस meat के टुकडे से बांध लिया, having done this और यह हो जाने के बाद, I laid down upon my face and waited for the coming of the eagles, और फिर उस meat के टुकडे से ठीक इस तरह से, खुद को बांध लेने के बाद, सिंदबाद, नीचे की और लेट करके, अब इंतजार में था कि कब eagle आएगा उस meat के टुकडे को उठाने के लिए, ताकि उसके साथ साथ वो भी इस valley of steak से बाहर निकल जाएगा, तो बहुत जादा देर नहीं हुई, बहुत जल्दी ही मुझे बख्षी के पंखो का फ्लैपिंग का आवाज आया, ठीक है, and as expected, और जैसा कि मैंने उम्मीद किया था, one of them seized upon my piece of meat and took flight slowly towards his nest, और एक पक्षी आ करके, मैं जिस meat piece में खुद को tie-up करके रखा था, उसको उठाया और धीरे से वो अपने घोसले के और उडने लगा, into which he presently dropped me, जिस घोसले पर फिर उस पक्षी ने उस meat के टुकडे के साथ सा सिंदबाद को भी नीचे drop कर दिया, गिरा दिया, luckily for me, सिंदबाद के लिए यह भी बहुती किस्मत की बात थी, कि the merchants were on the watch, कि वैपारी जो है, उसके ही इंतिजार में थे कि कब eagle आएगा meat का टुकड़ा ले करके, और वो लोग अपने पूरे preparation के साथ थे कि उसको भगा करके उन hero को उससे ले लेंगे, and setting up their usual shouts, they rush to the nest, scaring away the eagles, और वो लोग बिलकुल तैयार थे कि उस eagle को हटाएंगे, और जोर-जोर से shouting करने लगे, out cries करने लगे, और eagle वहाँ से भाग भी गया, और उसके बाद अब उनका next process था कि जा करके meat के टुकड़े से उन hero को निकाल ले, and their amazement was great when they saw me, लेकिन उस meat के टुकड़े के साथ उन्होंने उस इनसान को भी देखा, कौन था, सिंदबाद को, तो उनको बहुत ज़दा आस्चर हुआ कि ये इनसान यहाँ पर कहां से आया, and also their anger for having robbed them of their usual treasure, तो पहले उनके ध्यान में ये था, कि कहीं ये हमारा जो माल है, हमारा treasure, खजाना को लूटने के लिए तो नहीं आया है, but when I showed the diamonds to them, लेकिन जब सिंदबाद ने उसको वो अपने थैली में जो एकटा करके रखा था, diamonds, उन diamonds को दिखाया, all of them crowded round me, तो सभी कोई ने अपना घेरा मेरे चारों तरफ करके भीड कर लिया, उन hero को देखने के लिए, and wondering at my adventurous and approving the plan by which I had escaped from the valley, और फिर उसके सहसी कारणामे सुनने के बाद सभी कोई बहुत ही आश्चर चकित हो रहे थे, और किस तरह से सिंदबाद ने उस valley से निकलने का plan बनाया था, उसका plan, plan की भी वो लोग प्रसंसा कर रहे थे, इतना सहस वाला plan के लिए, at night they led me to their camp और जब रात होई तो merchants ने जहाँ अपना camp लगा करके रखा था, वहाँ पर जिंदबाद को अपने साथ लेके गए, I stayed with the merchants for few days, मैं merchants के साथ कुछ दिन तक वहाँ पर रुका और कुछ hero को इखटा किया, and then as they were sailing homewards, I gladly joined them, और जब वो लोग वापस अपना काम खतम करके घर की और जब जा रहे थे, तो मैं बहुत ही खुशी-खुशी उनको join किया, उनके साथ मैं भी घर की और चल पड़ा, तो ये कहानी थी सिंदबाद की साहसी कारणामों की कहानी, तो अब है comprehensive check 3, which view gave सिंदबाद a great pleasure, क्या देख करके सिंदबाद बहुत खुश होता है, the view of diamonds gave सिंदबाद great pleasure, चारो और हीरे देख करके, उस precious stones को देख करके सिंदबाद बहुत खुश हो जाता है, अब सिंदबाद रात को सो क्यों नहीं पा रहा था, सिंदबाद could not close his eyes to sleep at night by the terrible hissing sound of the giant snakes outside his cave, जब रात के समय सिंदबाद केव के अंदर था आराम करने के लिए, लेकिन बाहर जो साप थे, बड़े-बड़े huge snakes थे, उनका बहुत ही खतरनाक फुंकार की आवाज के कारण, उसके डर से सिंदबाद अपनी आखों को बंद नहीं कर पा रहा था, थैंक यू सो मच बच्छो, थैंक यू सो मच बच्छो,